नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे bonus देने वाले कंपनी के बारे में। तो कौन सी कंपनी जिसने bonus as well as buyback और Dividend का भी अनाउंसमेंट किया था। तो तीन बड़े इवेंट है और कंपनी का जो प्राइस है बहुत ही छोटा प्राइस है, स्टॉक का प्राइस। तो यहाँ पे कंपनी ने तीन बड़े ऑर्गेनाइज किए थे इवेंट। तो यहाँ पे Dividend का अमाउंट क्या है, यहाँ पे bonus का रेशियो क्या है, उसका रिकॉर्ड डेट क्या है और Buyback का क्या अपडेट है, पूरे डिटेल में देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में डिस्क्लेमर, जो भी हम यहाँ पे कंपनी देखने वाले, यहाँ पे बहुत छोटी, मतलब बहुत ही छोटी है, यहाँ पे माइक्रो कैप कैटेगरी में आते हैं। तो ऐसे स्टॉक में जो भी पैसा लगा रहे खुद का स्टडी करने के बाद पैसा ले सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे बात करने वाले Akshar Spintex Limited के बारे में। स्टॉक का प्राइस है सिर्फ यहाँ पे साढ़े पाँच रुपये के आसपास और यहाँ पे कंपनी का जो यहाँ पे रिटर्न है कल के दिन का, यहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं था, उतना ही था। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। हम लोग आ गए बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो इससे पहले भी हमने इस कंपनी के ऊपर पूरा डिटेल में यहाँ पे वीडियो बनाए, जैसे कि कंपनी की बैलेंस शीट, कंपनी के ऊपर कर्जा क्या है, कंपनी करती क्या है, वो पूरे डिटेल में कवर किया। अगर आपको वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल पे जाके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक्चुअल न्यूज़ के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे 22 तारीख को बहुत सारे डॉक्यूमेंट अपलोड किए गए, जैसे कि यहाँ पे कंपनी ने Dividend के बारे में बोला है, यहाँ पे bonus के बारे में बोला है और Buyback के बारे में भी बोला है। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे bonus का रेशियो क्या है। कंपनी ने सेट किया है यहाँ पे bonus का जो यहाँ पे रेशियो है वन रेस टू फाइव, यानी आप लोगों को पाँच शेयर के बदले एक एक्स्ट्रा शेयर मिलेगा। अगर आपके पास दस शेयर रहेंगे तो उसके बदले मिलेंगे दो एक्स्ट्रा शेयर्स। तो उतने रेशियो में आप लोगों को एक्स्ट्रा शेयर्स मिलने वाले। अभी तक यहाँ पे bonus का जो रिकॉर्ड डेट है अनाउंसमेंट किया नहीं, रिकॉर्ड डेट जल्दी से जल्दी यहाँ पे सेट किया जाएगा कंपनी की तरफ से। चलिए देख लेते हैं Dividend के बारे में। तो जैसे कि कंपनी ने Dividend अनाउंस किया है एक पैसे का, तो आप लोग बोलेंगे एक पैसे से क्या होगा। देखिए बहुत सारे लोगों के पास यहाँ पे लाखों करोड़ों में शेयर्स रहते हैं, अगर उतने number of shares into Dividend का अमाउंट करेंगे तो उनको बहुत बड़ा अमाउंट मिलता है। लेकिन देखा जाए तो अगर आपके पास दस बारह शेयर्स रहेंगे तो इसका कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो बहुत ही छोटा Dividend दिए, लेकिन मार्केट सॉरी शेयर प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही बड़ा यहाँ पे Dividend है, क्योंकि स्टॉक का प्राइस सिर्फ पाँच रुपये, उस हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही बड़ा यहाँ पे Dividend है। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं, इसका रिकॉर्ड डेट कंपनी ने सेट किया है यहाँ पे फोर्थ जनवरी इसका रिकॉर्ड डेट है। तो फोर्थ जनवरी से अगर आप स्टॉक खरीदते हैं तो आपको यहाँ पे Dividend का फायदा मिलने वाला है। तो जो यहाँ पे Buyback का जो यहाँ पे अनाउंसमेंट किया था कंपनी ने, यहाँ पे Buyback कैंसिल करने के यहाँ पे अनाउंसमेंट किया, आप लोग चेक कर सकते हैं इस पैराग्राफ को। अभी तो फिलहाल जो Buyback के न्यूज़ था कैंसिल हो चुका है। ये तो गए Buyback के बारे में। देखिए जो bonus split Dividend रहते हैं हमेशा जो लॉन्ग टर्म के शेयर होल्डर रहते हैं इनको ही होता है। कैसे होता है एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। For the example Wipro company है और स्टॉक का प्राइस है हंड्रेड रुपये ऐसा कंसिडर करते हैं, और यहाँ पे आपके पास for the example thousand shares है और कंपनी ने सेट किया वन रेस टू वन का यहाँ पे bonus. तो इसका फ़ायदा क्या होगा, आपकी नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेंगे। वापस से दो साल के बाद कंपनी ने वन रेस टू वन का bonus दिया, वापस से आपके शेयर्स डबल हो जाएंगे, यानी चार हज़ार हो जाएंगे। लेकिन इसका शॉर्ट टर्म में फ़ायदा नहीं होगा, शॉर्ट टर्म में सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेंगे, इन्वेस्टमेंट उतना रहेगा। लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर कंपनी को फ़ायदा होता है और कंपनी यहाँ पे Dividend का अनाउंसमेंट करती है, अगर एक रुपये का भी Dividend देती है तो सीधा आपके सेविंग अकाउंट पे चार हज़ार रुपये आ जाएंगे Dividend के। यही फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म की जर्नी में Dividend और bonus का, शॉर्ट टर्म में इसका फ़ायदा नहीं होगा। नेक्स्ट जो सवाल है रिस्क है। रिस्क ये है कि कंपनी बहुत मतलब बहुत ही छोटी है, माइक्रो कैप की है, आप लोग चेक कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पे 140 करोड़ का माइक्रो कैप है, मार्केट कैप है। तो ऐसे स्टॉक में रिस्क बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। जब तेज़ी आती है तो आप लोग देखेंगे बहुत बड़ी तेज़ी आती है, लेकिन जब गिरता है तो 70-80% से भी गिर सकता है एक महीने के अंदर। तो ऐसे स्टॉक में जो भी पैसा लगा रहे थोड़ा थोड़ा करके पैसा लगा सकते हैं। ये तो था आज की वीडियो यहाँ पे छोटे से कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।